चरक भवन में आज से बच्चों के लिए नया वार्ड प्रारंभ कर दिया गया है। कलेक्टर आशीष सिंह ने चरक भवन में माधवनगर हॉस्पिटल का निरीक्षण किया।
ujjain कलेक्टर आशीष सिंह ने सोमवार को शासकीय मातृ एवं शिशु चिकित्सालय और माधवनगर अस्पताल का निरीक्षण किया। उल्लेखनीय है कि मंगलवार से मातृ एवं शिशु चिकित्सालय में बच्चों के लिए 40 बेड का नया वार्ड प्रारंभ किया गया है। कलेक्टर ने नवनिर्मित वार्ड का निरीक्षण किया। इस दौरान सीएमएचओ डॉ संजय शर्मा, सिविल सर्जन डॉक्टर पी एन वर्मा, जिला मलेरिया अधिकारी डॉक्टर अखंड और अन्य अधिकारीगण मौजूद थे। चिकित्सालय में नवनिर्मित डेंगू वार्ड के निरीक्षण के दौरान कलेक्टर ने वहां पंखे, शौचालय और वाशबेसिन की पर्याप्त संख्या में व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं। मंगलवार से प्रारंभ होने वाले नए वार्ड में चिकित्सक और नर्सिंग स्टाफ की पर्याप्त संख्या में व्यवस्था करने के लिए कहा। कलेक्टर ने निर्देश दिए कि वार्ड में सेवा देने वाला स्टाफ वरिष्ठ और अनुभवी हो। कलेक्टर ने चरक भवन के पांचवें फ्लोर पर वार्ड नंबर 501, 502, 503 का निरीक्षण किया। जानकारी दी गई कि आने वाले समय में आवश्यकता पड़ने पर 50 बेड का अतिरिक्त वार्ड और प्रारंभ किया जाएगा। कलेक्टर ने शिशु गहन चिकित्सा इकाई वार्ड और शिशु नॉर्मल वार्ड तथा इमरजेंसी वार्ड का निरीक्षण किया। वहां पे भर्ती शिशुओं के माता-पिता से बच्चों के स्वास्थ्य की जानकारी ली और कहा कि बच्चे जल्द ही स्वस्थ हो जाएंगे, आप चिंता न करें। चरक के बाद कलेक्टर ने शासकीय माधवनगर चिकित्सालय का निरीक्षण किया। जानकारी दी गई कि माधवनगर चिकित्सालय में 50 बेड का वार्ड रिक्त है। कलेक्टर ने निर्देश दिए कि माधवनगर अस्पताल से कुछ मेडिकल स्टाफ चरक भवन में सेवा के लिए भेजा जाए। अस्पताल में भर्ती मरीज के साथ केवल एक ही अटेंडर को रहने की अनुमति दी जाए। कलेक्टर ने माधवनगर अस्पताल में वार्ड ए, बी और सी का निरीक्षण किया।
चालू कर देंगे। इसी तरह माधव नगर में अभी हर वार्ड में कुछ कुछ बिखरे बिखरे बेड्स जो हैं अवेलेबल हैं। इसको हम लोग वार्ड वाइज थोड़ी संरचना इसकी हम लोग करेंगे और एक वार्ड जो भी बचा हुआ है उसको भी हम लोग ऑपरेशन करेंगे। लगभग पचास साठ हमारे नए बेड कल से माधव नगर में भी ऑपरेशन हो जाएंगे। कुल मिलाकर जो हमारी तैयारी है ट्रीटमेंट के पार्ट पर, वो पूरी तरीके से हम लोग इस स्थिति के लिए तैयार हैं कि अगर केसेस की संख्या और आगे बढ़ती भी है तब भी हम लोग उसको मैनेज कर सकें। बाकी दवाओं और मेडिकेशन वाली जहाँ तक बात है, सभी मरीजों से मेरी बातचीत हुई, सब लोग उससे संतुष्ट थे। जहाँ तक प्रिवेंशन की बात है, उसके लिए आज कमिश्नर नगर निगम और हेल्थ की टीम को निर्देश दिया गया है कि कितनी जल संरचनाएँ, कितने जलभराव यहाँ पर आइडेंटिफाई हुए हैं, उन जलभरावों में से किस पे कितने में हमारा छिड़काव हो गया है और किस फ्रीक्वेंसी से छिड़काव हो रहा है, ये रिपोर्ट मेरे द्वारा मंगवाई जा रही है। इसको आगे मॉनिटर भी किया जाएगा। आप लोगों के माध्यम से मैं जनता से भी अपील करता हूं कि डेंगू से बचने का एकमात्र उपाय यही है कि अपने आसपास जलभराव ना होने दें। कहीं अगर इस प्रकार का दिखता है आपको तो उसको हटवाएं या फिर नगर निगम के कंट्रोल रूम पर फ़ोन करें, उस पर तत्काल उनका निराकरण किया जाएगा। ट्रीटमेंट के पार्ट पर जितना भी हम लोगों से प्रयास अभी हो रहे हैं, जितना जितने भी केसेज आ रहे हैं उसके हिसाब से हम लोग कर रहे हैं और हमारी तैयारी उससे आगे की भी रहेगी। अगर केसेज बढ़ते हैं तब भी हमारे पास में पर्याप्त बेड्स अवेलेबल हैं।